Hello friends, good morning everyone. Firstly introducing myself Lavlesh Vishwakarma and I belong to Pratapgarh. So basically आज हम एक ज़बरदस्त एक अमेजिंग इनविटेशन टूल के ऊपर बात करने वाले हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं हमारे इंडिया और हमारे फॉरेन का जो Education System है उनमें और हम में डिफरेंट क्या है। सो, कहीं ना कहीं देखा जाए तो हमारे इंडिया के एजुकेशन में और फॉरेन के एजुकेशन में सिंपल सा डिफरेंट क्या है, क्या क्या चीज़ें डिफ्रेंशिएट कर रही हैं, उन चीज़ को लेकर हम समझते हैं। बात करते हैं, इधर हम अगर लेते हैं स्टडी, इधर लेते हैं केस स्टडी, इधर लेते हैं स्टडी, इधर लेते हैं केस स्टडी। स्टडी मतलब कि उसका learning year, high school, inter, graduation जो पैटर्न है उसमें, और केस स्टडी मतलब कि मार्केट की नॉलेज या अदर एक्टिविटीज़ करके कुछ एक्स्ट्रा सीखना, उसके बिहेव पे केस स्टडी। सो बात करते हैं कि हमारे इंडिया के पास जब कोई बच्चा हाई स्कूल में होता है सो उसके पास केवल और केवल बुकीज नॉलेज होती है, मार्केट का एक्सपीरियंस जीरो होता है, उसके पास जीरो साल का एक्सपीरियंस होता है। इसी तरीके से फॉरेन में भी जब कोई बच्चा हाई स्कूल में होता है तो उसके पास जीरो साल का एक्सपीरियंस होता है। लेकिन जब बच्चा हाई स्कूल के बाद इंटर में आता है, ट्वेल्थ में आता है, उसके पास क्या सीन होता है कि जीरो के बाद उसके उसके पास जीरो साल का ही एक्सपीरियंस होता है। Because वो स्टडी के साथ साथ कुछ अदर एक्टिविटीज़ नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ बुकिज नॉलेज लेता है, वो सिर्फ रट्टाफिकेशन स्टडी करता है, वो सिर्फ थ्योरेटिकल नॉलेज ही लेता है, और कहीं ना कहीं देखा जाए तो उसके पास एक्सपीरियंस जीरो साल का होता है। बट ट्वेल्थ में आने के बाद Foreign के अंदर, Foreign के अंदर कोई बच्चा अगर ट्वेल्थ के अंदर इंटर करता है, इंटर के अंदर जब पहुंचता है तो उसके पास दो साल का एक्सपीरियंस इंक्रीज हो जाता है। Because उनके पेरेंट्स एक बात बोलते हैं कि भाई साहब आपको जा कर के कुछ अदर एक्टिविटीज़ करनी है जिसके थ्रू कहीं ना कहीं कुछ थोड़ा बहुत पैसे, थोड़ा बहुत अपनी पॉकेट मनी का सीन देखना स्टार्ट करो। और होता क्या है कि वहाँ के बच्चे जब बाहर निकल के काम करते हैं तो उनके पास एक्सपीरियंस आना स्टार्ट होता है, बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, नई नई चीज़ें सीखते हैं, और उनके साथ दो साल के एक्सपीरियंस इंक्रीज हो जाता है। उसके बाद जैसे ही इंटर के बाद वो ग्रेजुएशन में इंटर करते हैं, इंडिया के बच्चे या Foreign के बच्चे, तो होता क्या है कि इंडिया के अंदर जब ग्रेजुएशन के अंदर इंटर करते हैं बच्चे तो उनके पास एक्सपीरियंस जीरो ही होता है। क्यों? क्योंकि उनके पास कहीं कहीं देखा जाए तो उनके पास सिंपल सा आ, सिर्फ एक ही चीज़ होती है, बुकिज नॉलेज, उसके अलावा कुछ ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं सीख पाते। बट Foreign में जब कोई बच्चा ग्रेजुएशन में इंटर करता है तो उसके साथ साथ तीन से चार साल के उसके पास एक्सपीरियंस इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि ग्रेजुएशन हमारा तीन से चार साल का होता है, और ऑलरेडी जब बच्चा निकल के काम कर रहा है तो उसके पास ऑलरेडी चार साल का एक्सपीरियंस ऑलरेडी इंक्रीज हो जाता है। उसके बाद जैसे इंडिया के अंदर ग्रेजुएशन के बाद जैसे ही मास्टर मास्टर डिग्री के लिए स्टडी करना स्टार्ट करते हैं तो मैक्सिमम बच्चे जो होते हैं, मेजोरिटी में अगर देखा जाए तो मैक्सिमम बच्चे अपनी स्टडी के साथ साथ जॉब करते हैं, और कहीं ना कहीं उनके पास दो साल के एक्सपीरियंस बढ़ जाता है।
बट फॉरेन में ऑलरेडी जब बच्चा निकल के काम कर रहा है, मास्टर डिग्री के लिए फाइट कर रहा है, तो ऑलरेडी उसके पास दो साल की एक्सपीरियंस ऑलरेडी इंक्रीज हो जाता है। अब सोचने वाली बात है कि इंडिया के पास टोटल एजुकेशन एंड होने के बाद, एजुकेशन कंप्लीट होने के बाद इसके पास इनके पास केवल और केवल दो साल का एक्सपीरियंस होता है। बट फॉरेन में इसके पास इनके पास चार दो छः दो आठ साल का एक्सपीरियंस होता है। आप देख पा रहे होंगे, आप समझ पा रहे होंगे कि यहाँ का एक्सपीरियंस अपने इंडिया के एक्सपीरियंस से काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी मतलब छः साल का एक्सपीरियंस अदर है, एक्स्ट्रा है। और इंडिया का जो प्लेसमेंट होता है बीस से तीस हज़ार के राउंड होता है, बट फॉरेन का जो प्लेसमेंट होता है दो से चार से पाँच लाख के समथिंग भी पहुँच जाता है। अब सोचने वाली बात यह है कि ये चीज़ें हो कैसे रही हैं, ये आखिर एक्सपीरियंस जा कहाँ से ले रहे हैं, ये एक्सपीरियंस ले कहाँ से रहे हैं। ये अपनी स्टडी के साथ साथ डेली का एक से दो घंटा जो दे रहे हैं वो कहाँ दे रहे हैं, किस मार्केट के अंदर दे रहे हैं, आखिर वो एक्टिविटीज़ क्या करते हैं। सो उसी चीज़ को लेकर के आज हम बात करने वाले हैं। सो क्या आप जानना चाहते हैं? चलिए स्टार्ट करते हैं।